आपके ही अपने यूट्यूब चैनल फैंटेसी क्रिकेट ज्ञानी में आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है आज Sydney thunder और Perth scorchers के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। लेकिन यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है। और दोस्तों कैसे आप पाँच सौ रुपए का आप फ्री में प्राइस विन कर सकते हो उसके बारे में भी हम आपसे चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पर वेन्यू के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हो सिडनी शो ग्राउंड सिडनी में मुकाबला खेले जाने वाला है। आमतौर पर अच्छा विकेट है दोस्तों गेंदबाजी के लिए। आपने देखा होगा यहाँ पर एक मुकाबले में पंद्रह रन पर भी टीम ऑल आउट हुई थी। बल्लेबाजी इतनी ज्यादा दोस्तों यहाँ पर अच्छी नहीं होती। आप यहाँ पर देखोगे टोटल सॉरी लास्ट मुकाबला तक मिला के इकतीस मुकाबले खेले गए। इनमें से पहले बल्लेबाजी करते हुए दोस्तों सत्रह मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए सोलह मुकाबले भी किए हैं। बात करें दोस्तों एवरेज के बारे में तो 150 यहाँ पर एवरेज निकल कर आता है। जी हाँ दोस्तों 150 यहाँ पर एवरेज को निकल कर आता है, लेकिन अभी तक इस टूर्नामेंट में ऐसा देखने को नहीं मिला है। यहाँ पर आप हाईएस्ट टोटल देखोगे तो 195 आया है और लोएस्ट टोटल देखोगे तो वो 15 रन यहाँ पर बनाया है, जो कि Sydney thunder ने ही बनाया था। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में, स्कोरिंग पैटर्न के बारे में आप देखोगे 150 और 150 से नीचे 13 बार स्कोर देखने को मिला है। वहीं 150 से लेकर एक सौ उनहत्तर तक 11 बार, 172 189 7 बार और 190 एवं मात्र एक बार स्कोर बना है। लेकिन दोस्तों दोनों ही टीमों की बल्लेबाजी अच्छी है तो चूंकि चूंकि 150 तक स्कोर देखने को आपको मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा कि एक हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है। उसके बाद हम बात करें रिसेंट जो यहाँ पर मुकाबले खेले गए उनके बारे में। अभी यहाँ पर जो थर्टी सेवेंथ मुकाबला खेला गया था इसमें आप देखोगे Sydney thunder ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 133 बनाए थे आठ विकेट के नुकसान पर। उसे सिडनी सिक्सर ने इजीली चेस कर लिया था 134 बनाकर मात्र तीन विकेट के नुकसान पर। यहाँ पर आप देखोगे आ, तो आ, फर्स्ट इनिंग में आठ विकेट पेस बॉलर निकाले और सेकंड इनिंग्स में एक विकेट निकाला। वहीं फर्स्ट इनिंग में सेकंड इनिंग्स में पेस बॉलर कोई विकेट नहीं मिला और दोस्तों स्पिनर को सॉरी, और सेकंड इनिंग्स में दो विकेट निकाले जो कि क्रिस ग्रीन ने निकाले थे। क्रिस ग्रीन याद रखिएगा यहाँ पर अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। बात करें दोस्तों यहाँ पर उससे पहले वाले मुकाबले की तो 121 बनाए थे ब्रिस्बेन हीट ने पहले बल्लेबाजी करते हुए और 124 बनाकर उसे इजीली चेस कर लिया था Sydney thunder ने बिना विकेट खोए। इसमें मैथ्यू ग्लाइक्स और दोस्तों आप देखोगे एलेक्स हेल्स ने शानदार परफॉर्मेंस कर कर दिया था। यहाँ पर आप देखोगे फर्स्ट इनिंग में पेस बॉलर को तीन विकेट मिले और सेकंड इनिंग्स में पेस बॉलर को कोई विकेट नहीं मिला। और फर्स्ट इनिंग में स्पिनर को तीन विकेट मिले, सेकंड इनिंग्स में विकेट नहीं मिला क्योंकि सेकंड इनिंग्स में विकेट गिरा ही नहीं था। इससे पहले जो पहला मुकाबला यहाँ पर खेला गया था जिसमें Sydney thunder पंद्रह रन पर ऑल आउट हुई थी, उसमें भी देखोगे आप एक सौ उनतालीस बने थे। पहले बल्लेबाजी करते हुए, सेकंड बल्लेबाजी करते हुए मात्र पंद्रह रन बना पाए थे। इसमें से आप यहां पर देखोगे कि दोस्तों फर्स्ट इनिंग में गिरे नौ के नौ विकेट पेस बॉलर ने निकाले और सेकंड इनिंग्स में भी दोस्तों नौ विकेट पेस बॉलर निकाले थे, एक विकेट दोस्तों सेकंड इनिंग्स में स्पिनर ने निकाला था जो कि आप देखोगे आ, किसी मैथ्यू शॉर्ट को मिला था। जी हाँ दोस्तों, वो लास्ट एक विकेट मैथ्यू शॉर्ट को मिला था। बात करें दोस्तों दोनों ही टीमों की प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस, और याद रखिएगा दोस्तों हम आपके लिए वेन्यू स्टेट्स और हेड टू हेड स्टेट्स भी लाए हैं। तो बस आप वीडियो को पूरी लास्ट तक देखते रहिएगा, बस आपको वीडियो देखना है, कुछ नहीं करना, आप बिल्कुल विनिंग जोन में आ जाओगे यदि आप वीडियो देखोगे तो। सबसे पहले बात करें एलेक्स हेल्स की। एलेक्स हेल्स दो मुकाबलों से लगातार फेल चल रहे हैं, लेकिन उससे पहले 77 रन किया, फिर 9 रन, उनसठ रन, अड़सठ रन और यहाँ पर फिर दोस्तों स्टार्ट मिला, उससे बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए। उस, उसके बाद मैथ्यू ग्लाइस, मैथ्यू ग्लाइस ने जो सिक्स, फिफ्टी फाइव का स्कोर किया था ना, इसके बाद आप देखोगे तो लगातार ये स्कोर कर रहे हैं, सैंतीस हो, तैंतीस हो या बत्तीस हो। लास्ट मुकाबले में जरूर इन्होंने सात किया था दोस्तों, जो सिक्सटी फाइव किया था यहाँ पर मैथ्यू ग्लाइस ने और फिफ्टी नाइन किया था दोस्तों एलेक्स हेल्स ने, वो इसी वेन्यू पर इन्होंने किया था। उसके बाद सैम वाइटमैन एक मुकाबला खेले हैं दोस्तों, फोर्टी टू रन का जो इन्होंने स्कोर किया। प्लेयर बहुत शानदार है सैम वाइटमैन, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, सैम वाइटमैन को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। हालांकि ये दोनों भी इंपोर्टेंट हैं, आप एलेक्स हेल्स को तो ड्रॉप नहीं कर सकते, एक बार मैथ्यू ग्लाइस को तो आप ड्रॉप कर भी सकते हो। सैम वाइटमैन आपके लिए शानदार चॉइस हो जाते हैं। उसके बाद यदि आप देखोगे तो यहाँ पर ओलिवर डेविस, ओलिवर डेविस का आप देखोगे लास्ट मुकाबले में हालांकि ये खाता नहीं खोल पाए थे। इससे पहले आप देखोगे पचास रन, पैंसठ रन, सोलह रन और दोस्तों बयालीस, तैंतीस, ये कुछ इन्होंने इनिंग्स खेल कर दी थी। तो सैम ओलिवर डेविस को आप डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, अच्छे बल्लेबाज हैं। उसके बाद एलेक्स रोस, एलेक्स रोस थोड़ी नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं, लेकिन आप देखोगे तो बल्लेबाजी ठीक कर रहे हैं। यहाँ पर देखोगे थर्टी फोर का स्कोर किया, फोर्टी वन का स्कोर किया, यहाँ पर फोर्टीन का स्कोर किया और यहाँ पर दोस्तों पच्चीस रन, उनतालीस रन, अट्ठाईस रन। बल्लेबाजी अच्छी कर रहे हैं, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है। इस बात को आप ध्यान में रखकर चलिएगा। प्लेयर बहुत शानदार हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद डेनियल सैम्स, जो कि आपके पास कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की, जी हाँ दोस्तों, कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की शानदार चॉइस होने वाले हैं। डेनियल सैम्स का आप देखोगे तो पांच रन विकेट नहीं मिला, एक विकेट मिला, छत्तीस रन दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, आठ रन यहाँ पर विकेट नहीं मिला, एक रन तीन विकेट और यहाँ पर आप देखोगे एक रन दो विकेट और दोस्तों तीन रन दो विकेट। तो डेनियल सैम्स आपके पास बहुत शानदार चॉइस हो जाते हैं दोस्तों, आप इन्हें as a captain vice captain अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। हालांकि बल्लेबाजी इतनी अच्छी नहीं करते, लेकिन गेंदबाजी दोस्तों डेथ ओवर में करेंगे, वहां पर विकेट मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो आप बिल्कुल डेफिनेटली इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो डेनियल सैम्स को, और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जरूर दे देना एक आध रही मैं यदि आप ग्रैंड लीग की एक से ज्यादा टीम तैयार कर रहे हो तो। वैन कटिंग कुछ खास नहीं किया, सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है। क्रिस ग्रीन, जैसा कि मैंने क्रिस ग्रीन का बताया, तब से एक कैप्टन बने हैं दोस्तों टीम के, अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं। आप देखोगे दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, फिर दो विकेट यहाँ पर। फिर आप देखोगे इससे पहले इन्होंने इतना अच्छा गेंदबाजी नहीं की थी। यहाँ के बाद दोस्तों ये कैप्टन बन गए थे, तो कैप्टन बनने के बाद शानदार गेंदबाजी इन्होंने की। तो क्रिस ग्रीन को बिल्कुल डेफिनेटली आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, आपके पास बहुत शानदार ऑप्शन है हो जाते हैं। उसके बाद आप देखोगे नेथन मैकेंड्रू आपको डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे।
शुरुआत में एक आधा ओवर करेंगे तो नाथन मैकेंड्रू आपको इंपोर्टेंट गेंदबाज यहाँ पर हो सकते हैं। आप देखोगे गेंदबाजी भी इन्होंने बहुत शानदार की है। यहाँ पर देखोगे तो जीरो विकेट, फिर तीन विकेट, एक विकेट, चार विकेट, एक विकेट, दो विकेट, मतलब अच्छी गेंदबाजी की है। नेथन मैकेंड्रू मस्ट चॉइस आपके पास हो जाते हैं। और ग्रैंड लीग में यदि आप कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी इन्हें देना चाहते हो तो बिल्कुल आप इन्हें दे सकते हो। उसके बाद उस्मान कदीर, उस्मान कदीर का आप देखो कुछ आउटस्टैंडिंग गेंदबाजी नहीं की, लेकिन ठीक ठाक गेंदबाजी की है उस्मान कदीर ने। आप देखोगे आ, तो यहाँ पर एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट और दो विकेट, और लास्ट मुकाबले में इन्हें विकेट नहीं मिला। गेंदबाज बहुत अच्छे हैं, आ, मिडिल ओवर्स में आपके लिए गेंदबाजी करने वाले हैं दोस्तों। यदि इनका आ, थोड़ी ही विकेट से इनको मदद मिल गई ना तो आपको तीन से चार विकेट निकाल कर देंगे। अब दोस्तों पिच रिपोर्ट आपके लिए आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर मैं अपडेट करूंगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां जाके आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर ब्रेंडन डकेट, ब्रेंडन डकेट शुरुआत में ज्यादा गेंदबाजी करेंगे और संभवतः दोस्तों पूरे ओवर भी ना करें, तीन ओवर या दो ओवर करें, क्योंकि अधिकतर ये ऐसा ही कर रहे थे। लेकिन अब यहाँ पर इतनी ज़्यादा चॉइस नहीं है तो आपके लिए पूरे ओवर ही करते हुए नजर आ सकते हैं। आप देखोगे एक विकेट, एक विकेट, फिर चार विकेट, यहाँ पर लगातार तीन मुकाबलों में विकेट नहीं मिला, फिर यहाँ पर एक, दो और आ, दोस्तों एक विकेट नहीं मिला। बॉलर अच्छे हैं, संभवतः शुरुआत में ज़्यादा गेंदबाजी करेंगे, डेथ ओवर में इतनी गेंदबाजी ना करें। दोस्तों यहाँ पर कोई चेंजेस होगा तो अपडेट टेलीग्राम पर मैं कर दूंगा, हालांकि ज़्यादा चेंजेस होने नहीं है, आ, लेकिन दोस्तों फिर भी आप टेलीग्राम ज्वाइन करना मत भूलिएगा, क्योंकि वहां पर हम आपके लिए बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं, तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक टेलीग्राम को आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करते हैं Perth scorchers के बारे में। तो यहाँ पर स्टीफन स्किनाजी ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, शानदार बल्लेबाज हैं, लेकिन अभी तक ऐसा परफॉर्मेंस इन्होंने नहीं किया है कि आ, दोस्तों कुछ शानदार परफॉर्मेंस हो। आप यहाँ पर देखो ग्यारह रन और एक रन इन्होंने स्कोर किया। इससे पहले कि दोस्तों स्कोर इनकी और दूसरे टूर्नामेंट के हैं, इसमें अभी आप देखोगे तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है। अठहत्तर रन की इनिंग्स के लिए एक तैंतालीस और एक सैंतालीस की। प्लेयर बहुत शानदार है, आप स्किनाजी को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद कैमरून बैनक्रॉफ्ट इंपोर्टेंट प्लेयर है, नोट करिएगा दोस्तों, लगातार स्कोर करते हैं और अच्छा स्कोर ये कर कर आपके लिए दे सकते हैं। आप देखो यहाँ पर लास्ट मुकाबले में छह रन किए, उसके बाद आप देखो कि छिहत्तर रन किए पहले मुकाबले में, फिर दोस्तों यहाँ पर इन्होंने दो रन और छियालीस रन, मतलब इस टूर्नामेंट में भी इन्होंने चार इनिंग्स खेली हैं, उनमें से दो बड़ी इनिंग्स खेल कर दी हैं। तो Cameron Bancroft Bancroft important player आपके लिए हो सकते हैं, आप डेफिनेटली स्मॉल लीग की टीम में अपनी ट्राई कर सकते हो। इसके पहले का भी आप दोस्तों टूर्नामेंट का इनका परफॉर्मेंस आप, आप देख लीजिएगा। अब बात करते हैं एरोन हार्डी का। एरोन हार्डी को आप देखोगे पैंसठ रन लास्ट मुकाबले में, इससे पहले सत्तावन रन, यहाँ पर दोस्तों देखोगे दोनों ही मुकाबलों में उन्होंने गेंदबाजी नहीं की। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर दोनों ही मुकाबलों में उन्होंने गेंदबाजी नहीं की या नहीं कराई गई। इससे पहले आप देखोगे पूरे चार ओवर की नौ रन बनाए दोस्तों और इन्होंने आ, कोई विकेट नहीं मिला। यहाँ पर आप सत्रह रन, बाईस रन और तीस रन, फिर यहाँ पर बारह रन बने, दो विकेट मिले दोस्तों, सिर्फ दो ओवर गेंदबाजी की। तो गेंदबाजी इन्होंने इतनी ज्यादा नहीं की है। एरोन हार्डी प्लेयर इंपोर्टेंट हो जाते हैं, तो एरोन हार्डी को आप अपनी टीम में ट्राई जरूर कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर जॉश इंग्लिस, ये भी शानदार फॉर्म में चल रहा है। जॉश इंग्लिस का आप देखोगे प्रत्येक इनिंग्स बहुत अच्छी आई, सड़सठ रन, छह रन, छह रन, सैंतालीस रन, उन्नीस रन, उन्नीस रन, चौहत्तर रन, बासठ रन। तो जॉश इंग्लिस को आप बिल्कुल डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए ये हो जाते हैं और आप चाहो तो इन्हें कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप चाहो तो इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो। प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है जॉश इंग्लिस। उसके बाद एस्टोन टर्नर, टर्नर का देखो लास्ट मुकाबले में बल्लेबाजी नहीं आई, लेकिन इससे पहले इन्होंने तेईस रन विकेट नहीं मिला, तीन ओवर गेंदबाजी की दोस्तों, इकसठ रन यहाँ पर विकेट नहीं मिला, मात्र दो गेंद और गेंदबाजी की, नौ रन, तिरपन रन, अड़तालीस रन। ये कुछ इन्होंने इन्होंने इनिंग्स खेलकर दी हैं। एस्टोन टर्नर टीम के कैप्टन हैं और इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, बिल्कुल एस्टोन टर्नर को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद एस्टोन आगर, एस्टोन आगर आगर का आप देखोगे लास्ट मुकाबले में एक विकेट मिला। इससे पहले आप देखोगे दोस्तों आ, कि यहाँ पर इन्हें आ, एक विकेट मिला, फिर छह रन एक विकेट, फिर यहाँ पर विकेट नहीं मिला दोस्तों, यहाँ पर चौबीस रन विकेट, और फिर यहाँ पर एक, फिर यहाँ पर एक। प्लेयर इंपोर्टेंट है एस्टोन आगर, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में यदि स्पिनर को इतनी ज़्यादा मदद नहीं मिली दोस्तों विकेट पर, तो इन्हें ट्राई करना आपका बेकार हो जाएगा। तो आप इन्हें ग्रैंड लीग की टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर एक खेले नहीं थे दोस्तों मैथ्यू के लिए, मैथ्यू के लिए इंपोर्टेंट हो जाते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि डेथ ओवर में ये गेंदबाजी करेंगे और दोस्तों एक शानदार गेंदबाज है। आप देखोगे यहाँ पर दो विकेट निकाले पूरे चार ओवर की, फिर दो विकेट निकाले पूरे चार ओवर की, यहाँ पर आप देखोगे एक विकेट चार ओवर की और यहाँ पर भी एक विकेट चार ओवर की है। तो इंपोर्टेंट गेंदबाज हैं मैथ्यू के लिए, बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। डेथ ओवर में ये गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। यहाँ पर बात करें एंड्रू टाई, ये भी डेथ ओवर में करेंगे दोस्तों। यहाँ पर एक विकेट निकाला तीन ओवर की, तीन विकेट निकाले दोस्तों चार ओवर किए, फिर यहाँ पर आप देखोगे विकेट नहीं मिला तीन ओवर किए, तीन विकेट निकाले चार ओवर किए, और यहाँ पर आप देखोगे कि दो विकेट निकाले चार ओवर पूरे किए और तीन विकेट निकाले यहाँ पर भी चार ओवर पूरे किए। प्लेयर इंपोर्टेंट हो जाते हैं दोस्तों, क्योंकि ये डेथ ओवर स्पेशलिस्ट माने जाते हैं। शुरुआत में ये गेंदबाजी नहीं करेंगे दोस्तों, डेथ ओवर में ये ज्यादा गेंदबाजी करने वाले हैं। अब बात करें जैसन बेनड्रॉप, इस शुरुआत में आपके लिए गेंदबाजी करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये शुरुआत में गेंदबाजी करेंगे, लगभग संभवतः तीन ओवर ये अपने दोस्तों शुरुआत में करते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले में तीन विकेट उन्होंने निकाले, आ, फिर यहाँ पर एक विकेट निकाला, चार ओवर पूरे किए दोस्तों। ये ओवर है, आप देख लीजिएगा। ये मेरा एक्सपेरिमेंट कैसा लगा और मुझे बताइएगा, और आपको क्या इंफॉर्मेशन और एक्स्ट्रा चाहिए आप मुझे ये भी बता दीजिएगा, मैं सभी आपके लिए आ, देने वाला हूं।
जेसन बेहरेनडॉर्फ इंपोर्टेंट गेंदबाज अभी आपके लिए हो जाते हैं। पीटर हेडजोग्लू दोस्तों यहाँ पर स्पिनर के लिए कुछ नहीं है ना, इस वजह से ये विकेट नहीं निकाल पा रहे हैं। अदरवाइज पीटर हेडजोग्लू बहुत शानदार गेंदबाजी हैं। आप देखोगे यहाँ पर विकेट इन्होंने नहीं निकाले, इतनी प्रभावित करने वाली गेंदबाजी इन्होंने नहीं की, तो ये सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग की आपके लिए चॉइस नहीं है। दोस्तों बेंच स्ट्रेंथ में से कोई खेलेगा तो मैं आपके लिए अपडेट टेलीग्राम पर कर दूंगा। लास्ट मुकाबले निक होबसन खेली थी तो इनकी बल्लेबाजी नहीं आई थी। जी हाँ दोस्तों, इनकी बल्लेबाजी आई नहीं थी। यदि इस मुकाबले में भी खेलते हैं और दोस्तों बैटिंग ऑर्डर इनका क्या रहने वाला है उस अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं हेड टू हेड स्टेट्स के बारे में। तो ओलिवर डेविस का आप देखोगे तीन मुकाबलों में 113 रन बनाए दोस्तों सिडनी के खिलाफ, सैंतीस का एवरेज है, स्ट्राइक रेट इनका हमेशा है, हमेशा से हाई रहने वाला है। तो ओलिवर डेविस आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है, नोट करिएगा। उसके बाद नेथन मैकेंड्रू छह मुकाबलों में नौ विकेट निकाले दोस्तों, तेरह का इनका स्ट्राइक रेट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ब्रेंडन डकेट पांच मुकाबले में ग्यारह विकेट इन्होंने निकाले हैं दोस्तों, दस का स्ट्राइक रेट है। उसके बाद आप देखोगे कैमरून बेनक्रॉफ्ट, कैमरून बेनक्रॉफ्ट का नौ मुकाबले में दोस्तों आ, आप देखोगे कि दो सौ पचहत्तर रन की है, पचपन का एवरेज है, एक सौ अठारह का स्ट्राइक रेट। स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम है, लेकिन कैमरून बेनक्रॉफ्ट इंपोर्टेंट हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हेड टू हेड पिक्स हुई। अब हम बात करते हैं वेन्यू स्टेट्स के बारे में। तो आप यहाँ पर देखोगे सबसे पहले एलेक्स रोस, एलेक्स रोस ने यहाँ पर बारह मुकाबले खेले इस वेन्यू पर, दो सौ तैंतीस रन बनाए, तैंतीस का एवरेज है, एक सौ अट्ठाईस का एवरेज है। दोस्तों एलेक्स रोस के बारे में मैंने आपके लिए बताया था कि इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है, अदरवाइज प्लेयर बहुत शानदार आपके लिए रहने वाले हैं। उसके बाद डेनियल सैम्स, डेनियल सैम्स का देखो सत्रह मुकाबलों में एक सौ इक्कीस रन बनाए हैं दोस्तों, और इन्होंने ग्यारह का एवरेज है, एक सौ अट्ठाईस का स्ट्राइक रेट। बल्लेबाजी इतनी अच्छी नहीं की, लेकिन गेंदबाजी अच्छी की। सत्रह मुकाबलों में तीस विकेट है और ग्यारह का इनका स्ट्राइक रेट है, तो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। उसके अलावा बात करें कैमरून बेनक्रॉफ्ट, तो इनका पांच मुकाबलों में, सॉरी यहाँ पर कैमरून बेनक्रॉफ्ट का देखोगे पांच मुकाबलों में दो सौ छियालीस रन, बयासी का एवरेज, जी हाँ दोस्तों बयासी का एवरेज और एक सौ छब्बीस इनका स्ट्राइक रेट है, तो काफी इंपोर्टेंट है कैमरून बेनक्रॉफ्ट। कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी आप इन्हें दे सकते हो। जी हाँ दोस्तों, वेन्यू भी काफी अच्छा है, हेड टू हेड भी काफी अच्छा है, तो कैमरून बेनक्रॉफ्ट इंपोर्टेंट प्लेयर आपके लिए हो सकते हैं। एंड्रो टाई का देखोगे तीन मुकाबलों में सात विकेट उन्होंने निकाले हैं और नौ का स्ट्राइक रेट है। उसके बाद जेसन बेहरेनडॉर्फ तीन मुकाबलों में सात इन्होंने निकाला, आठ का इनका भी स्ट्राइक रेट है। तो एक कुछ आपके लिए वेन्यू और head to head wise head to head wise दोस्तों बहुत शानदार प्लेयर हो गए, आप इन्हें अपनी टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो। तो चलिए बात करते हैं हमारी टीम के बारे में। तो अब हम हमारी टीम रेडी कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों यदि आप पांच सौ रुपए का कैश बोनस जीतना चाहते हो तो My Fab11 download कर लीजिएगा, पांच सौ नहीं सॉरी छह सौ का आपको सौ रुपए कैश बोनस मिल जाएगा जैसे ही आप RAJ123 code डालोगे। और सेकंड, जैसे ही आप हमको फॉलो करते हो at the rate dream cricket guru, जी हाँ दोस्तों एट the rate ड्रीम क्रिक गुरु को आप फॉलो करते हो, आप जैसे ही फॉलो करो हमें एक comment जरूर कर दीजिएगा, जिससे हम आपके लिए पाँच सौ रुपये का कैश बोनस ट्रांसफर कर सकें। जी हाँ दोस्तों, तो आप 600 इजीली विन कर सकते हो और बस आपको हमें फॉलो करना है। यदि आपने हमें फॉलो नहीं किया और डाउनलोड करना है, जिस भाई के पास एप्लीकेशन नहीं है, जिसके पास एप्लीकेशन है वो हमें फॉलो करिएगा, हम आपके लिए पाँच सौ रुपये का कैश बोनस ट्रांसफर कर देंगे। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले हम टीम के बारे में। आप यहां पर देखोगे टीम का डायरेक्ट फाइनल प्रीव्यू मैं आपके लिए दिखा देता हूं कि जॉश इंग्लिश को ट्राई किया, मैथ्यू ग्लाइस को ट्राई किया है। दोस्तों यहां पर आप मैथ्यू ग्लाइस की जगह एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ भी आ, जा सकते हो। उसके बाद आप देखो कैमरून बेनक्रॉफ्ट जो कि वेन्यू वाइज काफी शानदार प्लेयर है। एस्टन टर्नर ये कुछ ओवर गेंदबाजी कर कर भी दे रहे हैं, भले एक या दो ओवर गेंदबाजी करें लेकिन कुछ ओवर गेंदबाजी कर कर दे रहे हैं। उसके बाद एलेक्स हिल्स इंपोर्टेंट प्लेयर हैं, हालांकि लास्ट के दो मुकाबलों से जीरो जीरो पर आउट हो रहे हैं, लेकिन प्लेयर बहुत इंपोर्टेंट है एलेक्स हिल्स, और डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। उसके बाद ओलिवर डेविस, ये भी काफी इंपोर्टेंट है दोस्तों, वेन्यू भी अच्छी बल्लेबाजी की और हेड टू हेड भी अच्छा खेले। उसके बाद आप देखोगे एरोन हार्डी, ये लगातार अच्छी इनिंग्स खेलते हुए नजर आ रहे हैं और डैनियल सैम्स को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है। उसके बाद देखोगे एंड्रू टाई हैं दोस्तों, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट हैं, जेसन बेनड्रॉप है, ओपनिंग ओवर स्पेशलिस्ट हैं और दोस्तों यहाँ पर नेथन मैकेंड्रू, ये भी आपके लिए डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे। दोस्तों आप चेंज कर सकते हो, मैथ्यू ग्लाइस की जगह आप चाहो तो एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ भी जा सकते हो। दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी मैंने अभी इन दोनों को दी है, लेकिन आपके पास क्या ऑप्शन है? जेसन बेनड्रॉप आपके पास शानदार ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की, एलेक्स हिल्स और ऑप्शन है आ, दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, या आप किसी बॉलर को भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। दोस्तों पिच रिपोर्ट के बाद आफ्टर टॉस कंफर्म कर दूंगा मैं टेलीग्राम पर, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसी देना है, आ, लेकिन जिस भाई ने भी हमारे ने हमारा Telegram channel ज्वाइन नहीं किया हो वो ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां जाके आप हमारा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।